नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप लोगों ने अपनी दिवाली बहुत अच्छे से मनाई होगी। और आज भी एक त्यौहार है, भाई दूज। तो आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए जल्दी से हम चलते हैं आज की वर्कशीट पर। आज दिन है सोमवार और तारीख है 16 नवंबर 2020। वर्कशीट नंबर है 109 जो कि आपकी हिंदी की वर्कशीट है। यह पाठ स्वतंत्रता की ओर से ली गई है। अब आज की वर्कशीट का नाम है पाठ संबंधी क्रियाकलाप। पाठ स्वतंत्रता की ओर को आप बहुत बार पढ़ चुके हैं, जिन्होंने नहीं पढ़ा वो ज़रूर पढ़ लें। आइए पाठ के बारे में कुछ और नया सीखते हैं। प्रश्न नंबर एक, पाठ से लिए गए इस अनुच्छेद को पढ़िए व नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर दीजिए। धनी बिन्नी को खींच कर ले गया और पास के नींबू के पेड़ से बाँध दिया। फिर बिंदा ने उसे यात्रा के बारे में बताया। गांधी जी और उनके कुछ साथी गुजरात में पैदल चलते हुए दांडी नामक, दांडी नाम की जगह पर समुद्र के पास पहुँचेंगे। गांवों और शहरों से होते हुए पूरा महीना चलेंगे। इस अनुच्छेद को पढ़कर आपको साथ में दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। प्रश्न क, गांधी जी ने दांडी जाकर क्या करने वाले थे? तो आपको बताना है कि गांधी गांधी जी दांडी यात्रा क्यों कर रहे थे, वहाँ उस जगह पर पहुंचकर वो क्या काम करने वाले थे। प्रश्न ख, दांडी नामक जगह किस राज्य में है? इसका उत्तर आपको इसी पैराग्राफ में आसानी से मिल जाएगा। प्रश्न ग, समुद्र शब्द का पर्यायवाची लिखकर वाक्य बनाइए। आपको समुद्र शब्द का पर्यायवाची बताना है क्या होता है और फिर उस पर एक वाक्य लिखना है। प्रश्न घ, गद्यांश में से निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची ढूंढ कर लिखिए। आपको नीचे दो शब्द दिए गए हैं जिनके पर्यायवाची इस अनुच्छेद में दिए गए हैं, तो आपको वो पर्यायवाची शब्द ढूँढने हैं। पहला शब्द है वृक्ष, वृक्ष यानी कि आपको यहाँ से ढूंढना है पेड़। दूसरा है दोस्त, दोस्त को हम और क्या बोलते हैं वो इस पैराग्राफ में दिया गया है। अब आते हैं दूसरे प्रश्न पर। बच्चों, हमने पढ़ा था कि किसी शब्द का विपरीत यानी कि उल्टा अर्थ बताने वाले शब्दों को विपरीत अर्थक शब्द या विलोम शब्द कहते हैं। आइए पाठ में आए कुछ शब्दों के शब्दों को उनके विलोम शब्दों के सामने लिखते हैं। तो आपको यहाँ पर इस नीले समंदर के अंदर कुछ शब्द दिए गए हैं और साथ ही मैं आपको क से लेकर अणा तक कुछ और शब्द दिए गए हैं जो कि एक दूसरे के विपरीत अर्थ वाले हैं, यानी कि उल्टे शब्द हैं। आपको सही शब्दों को उनसे मिलाना है। पहला शब्द है समर्थन। समर्थन यानी कि किसी बात में मान जाना। अब अगर किसी बात में मान गए हो तो उसका का, क्या उल्टा उल्टा क्या होगा कि बात को न मानना। तो आपको इस नीले रंग के पानी में शब्द जो दिए गए हैं उसमें से आपको इसका सही जोड़ा ढूंढना है। दूसरा शब्द है परतंत्र। परतंत्र यानी कि जिस पर किसी का राज हो, यानी कि जो किसी के कब्जे में हो। तीसरा शब्द है ताकतवर। चौथा शब्द है समाधान। समाधान यानी कि उपाय। पांचवा शब्द है न्याय, यानी कि जस्टिस। तो आपको नीले शब्द, नीले पानी में जो शब्द दिए गए हैं, जैसे कि समस्या, स्वतंत्र, कमज़ोर, अन्याय और विरोध, इनमें से शब्दों को छांट कर सही शब्दों को मिलाना है। जैसे समर्थन का उल्टा विरोध, परतंत्र, स्वतंत्र, ताकतवर, कमज़ोर, समाधान, समस्या, न्याय, अन्याय। तो कुछ विलोम शब्द तो बहुत ही आसानी से पहचान में आ जाते हैं, क्योंकि उनके जो बनावट होती है वो काफ़ी मिलती जुलती होती है। प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित पतंगों में से उन पतंगों को खोजकर उनमें रंग भरिए जिनमें शब्द की सही वर्तनी लिखी हुई है। तो आपको यहाँ पर दो अलग अलग शब्द लिख के दिए गए हैं। इनमें से एक शब्द की स्पेलिंग ठीक है, यानी कि वर्तनी शुद्ध है। आपको वही शुद्ध वर्तनी वाला शब्द ढूंढना है और उसी पतंग में रंग भरना है। जैसे कि आप देख सकते हैं, दो बार लिखा गया है महात्मा, लेकिन दोनों में से सिर्फ़ एक ही वर्तनी यानी कि स्पेलिंग है जो ठीक है। तो सही वर्तनी वाले शब्द को ढूंढिए और उसमें उसकी पतंग में रंग भरिए। तो यह है आपकी आज की वर्कशीट जो कि आपकी पाठ स्वतंत्रता की ओर से ली गई है। इस वर्कशीट को आप बहुत आसानी से और बहुत जल्दी से कर सकते हैं। और इसी के साथ आप, क्योंकि आज भाई दूज का त्यौहार भी मनाने वाले हैं, तो ये ध्यान में रखिएगा कि बाहर घर से जब अगर जा रहे हैं तो अपने हाथों को साबुन व पानी से नियमित रूप से धोते रहें और मास्क लगाकर ज़रूर जाएं। और आपके घर में आने वाले मेहमानों को भी आप मास्क लगाने की सलाह ज़रूर दें। हम मिलेंगे कल, तब तक के लिए धन्यवाद।